विल्कम टू एक्जाम थियोरी नहीं भूलिएगा तो इस विडियो में हम लोग 112-2020 के सिप्ट टू के सारे मैत के प्रशनों सॉलुशन देखने वाले बाकि जो भी आपको यहाँ पर पीला में देखने को मिल रहा है वो सारे सिप्टो के मैत के सॉलुशन इस चैनल पर पहले ही करा दिये गए है तो इस सारे विडियो पर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते है तो चले बढ़ते हैं आज के प्रशनों की ओर देखेंगे कोशन नंबर एक यहाँ पर कोशन में दिया गया है कि दो संख्याओं का अनुपात पाच अनुपात आठ के अनुपात में है यदि पहली संख्या में 15 घटाया जाता और दूसरी संख्या में 18 जोड दिया जाता है तो अनुपात जो है एक अनुपात 3 हो जाता है तो आप से पूछा जा रहा है कि दोनों संख्याओं के बीच का अंतर कितना होगा तो सबसे पहले जो है दोनों संख्या यहां पर कितने दी गई है पांच अनुपात आठ यानि कि 5 रेशियो 8 दी गई है बाद में घटाया जाता और दूसरी संख्या बढ़ाया जाता तो यह अनुपात कितना हो जाता है एक अनुपात तीन यानि की one ratio three हो जाता है तो पहला वला में क्या किया जाता है पहले वाली संख्या यह जो आपके पहले वाली संख्या का अनुपात है यह आपके दूसरी वाली संख्या का यहाँ पर पहली संख्या में क्या बोला गया है कि 15 घटाया जाता है और दूसरी बाली संख्या में क्या किया जाता है 18 जोड़ा जाता है इसमें दूसरी बाली संख्या में 18 जोड़ा जा रहा और पहली संख्या में 15 घटाया जा रहा है तो यहाँ पर क्रोश गुना करेंगे क्रोश गुना करेंगे और डिफरेंस निकालेंगे यह सबसे असान तरीका होता है किसी का रिशियो जब इस तरीके से अंतर और जोड़ इस तरीके से दिया हुआ रहे है तो इसे जो हल करने के लिए सबसे असान तरीका होता है यहां पर क्या करेंगे इसे हल करेंगे तो difference निकालेंगे गुना करने पर तो आपका कितना हो जाएगा यहां पर cross गुना करेंगे तो पास्तिया 15 और यहां पर 8 x 8 ży 1加 1 का तो 15 और 8 का हांतर केतना होता है साथ pocket के एन कि philanthropy युणित के बरबर है और यहां पर क्या करेंगे इसी तरीके से принцип कि यहां पर डिफ्रेंट यानि कि यहां पर कितना हो जाएगा इटारा मैनस 15 तिया क्या करेंगे 45 तो कितना हो जाएगा मैनस 45 तो क्या करेंगे जोड देंगे तो आपका कितना हो जाएगा यहापर से क्योंकि मैनस मैनस पर दलस हो जाएगा आपका तो 18 और 45 आपका कितना हो जाता है 50 यानि कि 63 हो जाता है 7 से काटेंगे तो कितने बार में चला जाएगा 9 बार में यानि कि 1 unit का भेलू कितने के बराबर है तो 9 के बराबर है तो पूछा क्या जा रहा है कि 2 संख्याओं के बीच का अंतर कितना है तो 2 संख्याओं के बीच का अंतर unit में कितना है पहली संख्या 5 unit थी दूसरी संख्या 8 unit तो दोनों संख्याओं में अंतर unit का 3 unit का अंतर है तो अगर 1 unit का भिलू 9 है तो 3 unit का भिलू निकालने के लिए क्या करेंगे 3 से गुना करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा 27 यानि कि दोनों के संख्या में अंतर कितना है 27 यानि कि 27 का अंतर है तो यहाँ पर आपका option number 1 बिल्कुल सही होगा निस question देखेंगे question number 2 यहाँ पर question में दिया गया है कि अंठामन किलोमीटर परती घंटा की 40 से चल रही है कि रेलगारी यक्स किलोमीटर इस और यक्स रेलगारी की यह जो है क्या दिगए यह रेलगारी का नाम है यानि कि रेलगारी यक्स जो है विपरी तीसा में 50 किलोमीटर परती घंटा की 40 से चल रही है अन्य रेलगारी वाई को पूरी तरह पार करने में 16 सकेंड का समय लेती है यदि रेल गारी Y की लंबाई X की लंबाई से दो गुना है तो रेल गारी Y एक पूल को 54 सकेंड में पार कर जाती है तो पूल की लंबाई कितनी होगी यह आप से पूछा जा रहा है तो सबसे पहले यहां पर हमें क्या निकालनी होगी यहाँ पर हमें निकालना होगा की? तब से पहले जो है इस लाइन पर हम लोग ध्यादेंगे इस लाइन में क्या बोला गया आज है कि रेलगारी Y की जो लंबाई है X से क्या है? दोगनी है तो अगर रेलगारी ethics की लंबाई मानने की एक है तो इसे दोगना लंबाई यह कितनी हो जाएगी दो यूनिट हो जाएगी तो यहाँ पर आगे confusion नाव इसलिए यहाँ पर क्या कर लेते इसे 1A माल लेते इसे 2A माल लेते यहाँ कि इसकी लंबाई 1A है पहले रेल गाड़ी की लंबाई 1A है और Y Why Rle-gaardy के Limbáय 2A है तो यहां पर जो है घुद जो जो दोनों एक दूसरे के विप्री दीशा में दोनों रिल-gaardy चलते तो एक दूसरे को 16 संस-कुट में पारकर लेते तो जब दोनों के विप्री दीशा में चलेंगे तो दोनों का दूरी क्या होगा यह आपकी जो रेल गारी के लंबाई हो ही क्या होगा कुल दूरी होगा तो यहाँ पर से आपको क्या पता होना चाहिए समय बराबर क्या होता है समय बराबर आपका क्या हो जाता है दूरी बटा चाल यानि कि distance time बराबर आपका distance by a speed होता है तो फर्मूला ध्यान अखेगा तो यहाँ पर जो है समय बराबर क्या है दूरी बटा चालतो दूरी कितना है दोनों द्रेल गारी की लंबाई ही कुल दूरी होगी तो कितने होगी 2a पलस 1a यानि कि 3a by आपका क्या हो जाएगा speed यानि कि x की चाल 58 km परती घंटा और y की चाल 50 km परती घंटा तो विप्रिद हिसा में जब चलेंगे तो चाल क्या हो जाएगा जूट जाएगा तो 50 और 58 कितना हो जाएगा आपका 108 लेकिन यहाँ पर जो दूरी है वो किसमे रेलगारी की लंबाई हम लोगों ने मीटर में माने और जो यहाँ पर समय भी इसका दिया सकेंड में है तो यहाँ पर चाल किसमे होनी चाहिए मीटर पर सकेंड में 18-186 बार में चला जाएगा 3-6 दो बार में चला जाएगा तो A बराबर आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर से 16, 85, 80, दुनी कितना हो जाएगा 160 मीटर यानि कि A का यहाँ पर मान कितना आया A का मान आप गया 160 किलो मीटर तो यक्स का भेलू कितना आ जाएगा 1A था यानि कि A मीटर थी यानि कि यक्स रेलगारी की लंबाई कितनी थी 160 मीटर थी वानि कि 160 मीटर फिर उसी तरीके से Y रेलगारी की लंबाई कितनी हो जाएगी 2A थी तो अगर A का भेलू 160 मीटर है तो 2A का भेलू कितना हो जाएगा 320 तो अबर क्या कर रही है रिल गाड़ी वाई अबर पूल को पार कर रही है तो वाई का तो हमें रिल गाड़ी की लंबाई पता है लेकिन हमें पूल की लंबाई नहीं पता है तो पूल की लंबाई क्या मान लेते हैं यक्स यानि की बिरीज की लंबाई हम लोग मान लेते हैं क कि कूल दूरी 320 पलस यक्स होगी और चाल कितना है तो यहां पर पचास किलो मीटर परती घंटा है लेकिन जो आपका दूरी है वो मीटर में है तो चाल किसमें होनी चाहिए मीटर पर सेकेंड में तो पाच वट्ट 18 से गुना करेंगे तो 18 आपका ऊपर चला जाएगा तो समय यहां पर आपका कितना दिया गया 54 सेकेंड पार करने में लगता हल करेंगे यहां पर से एक का जो भीलू आएगा वही ब्रिच की लंबाई होगी तो हल करेंगे तो 18 तिया 54 आपका कितना आ जाएगा पाच पचीश तिया पचाटतर यानि कि सारे 700 मेनस 320 करेंगे तो आपका Question No.3 यहापर question में बोला जा रहा है कि किसी लम बिरतिय बेलन का बकर प्रिष्टिय छित्रफल यानि कि लेटरल सर्फिस एरिया का छित्रफल 144 cm2 है यदि इसकी उच्चाई 14 cm है तो आपसे पूछा जा रहा है कि बेलन का आईतन कितना होगा तो सबसे पहले यहाँ पर से हमें क्या पता करनी होगी तरीजिया पता करनी होगी तो बकर परीश छितरफल का फर्मोला क्या होता है तो बेलन के बकर परीश छितरफल का फर्मोला हो जाता है आपका 2 पाई आर याज तो यह फर्मोला ध्यान अकिएगा तो क्या करेंगे फरमोला पे भेलू पूट करेंगे आपका 3 जिया आजाएगा तो क्या करेंगे भेलू 2 इंटू पाई को क्या लिख सकते है 22 बटा 7 तरी जिया नहीं दिया गया हमें निकालना तो उसे आर्ष से डिनोट कर देंगे और उचाई कितनी दी गई है 14 cm और टोटल जो है यहाँ पर लैटर सर्फेस एरिया कितना दिया गया है बगरेपरी शेतपा तो 1144 चल करेंगे तरीजिया आ जाएगी तो काटेंगे यहाँ पर 11 से तो 11 दो बार में यह आपका 104 बार में फिर आपका यहाँ पर से 7 से काटेंगे तो यह दो बार में तो 2 दूनी 4 दूनी 8 8 से काटेंगे तो यह एक बार में दो बचा तो 8 तीया 24 यानि कि तरीजिया आपकी कितनी आ गई यहाँ पर से 13 cm यहाँ पर से अब हमें में फर्मोला याद नहीं रखेंगे तब तक आप मेसुरेशन के प्रस्टन हल नहीं कर पाएंगे तो याद रखेगा फर्मोला पर भेलूपूट कर देंगे तो पाई को बाइस वटा साथ लिख सकते त्रीजिया कितनी है तेरा सेंटीमेटर तो तेरा का स्कॉयर करेंगे क्यो और चौथा तो नहीं हो सकता बाकी हम लोग चेक कर लेंगे यहाँ पर से और यहाँ पर से 16.64 यानि कि 64 से तो उपर आना चाहिए यह भी नहीं हो सकता यानि कि आप्शन नंबर 3 होगा यह मैंने सिर्फ बिना गुना बताए आपको यहाँ पर मैंने बाई आप्शन यहाँ अपर से अनसर निकालिया बागी आप चाहे तो गुना करके भी धेख सकते हैं 9.36 होगा 3 यानि आपर से 9.36, 6.24 यानि कि 4, 20, 60, 73 कितना हो जाएगा तीर सट और आपका हो जाएगा 6 तो कितना हो जाता है यहाँ आपका हो जाएगा 4 और 6.24, 4.28, 24, 34, 3 4,rolled 3 कितना हो उता हो कि 3400 कितना हो जाएगा 36 यह जो आपका क्या आजाएगा इतना सेंटी मीटर क्यू इतना आपका भॉल्यूम आएगा तो निक्स कुशन दिखेंगे दिखेंगे कुशन नमबर चाँ यहां पर कुशन में दिया गया है कि 15 संख्याओं का आउसद 23.4 है इन 15 संख्याओं में से प्रारंभिक 9 संख्याओं का आउसद 25 है और अंतिम 7 संख्याओं का आउसद 22.5 है यदि 9 संख्या निकाल दी जाए तो बची हुई संख्या का आउसद कितना होगा यह आप से पूछा जा रहा है तो सबसे पहले हमें क्या निकालनी होगी हमें क्या निकालना होगा 9th number यानि कि 9 जो संख्या उनका भेलू निकालना होगा तो सबसे असान तरीका क्या होगा तो ये जो सबसे असान तरीका होगा कि overall जो है 15 संख्याओं का उसात यहाँ पर कितना तिया गया 23.4 यहाँ पर क्या लिखेंगे 23.4 पहले लिखेंगे फिर ज यहां पर 1.6 क्या है अधीक है तो यह क्या करेंगे जिए जो 9 संक्या में जितना अधीक आउसत उसको क्या करेंगे 9 से गुना कर देंगे तो यहां पर आपका कितना हो जाएगा 14.4 यहां पर बिर्दी हो रही है तो पलस में तो कितना हो जाएगा 14.4 फिर जो यहां पर आपके क्या देखने को मिल ली है अब जो अंतिम जो 7 अंक्या उनका उस्त कितना है 23.4 से घटकर कितना होगी है 22.5 यानि कि यहाँ पर कमी देखने को मिल रही है तो आगे मैनस हो जाएगा तो यहाँ पर कितने कमी देखने को मिल ली है तो 23.4-22.5 करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा 0.9 यानि कि 7 में क्या करेंगे 0.9 गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा 6.3 तो हल करेंगे यहाँ पर से आपका कितना आ जाएगा 4-4-8 37.8 में से आपका 6.3 जाएगा तो कितना हो जाएगा 31.5 बचेगा यानि की नौमी संख्या का भीलुव आपका कितना आगिए? 31.5 तो हम लोग अब क्या करेंगे? ये जो 15 संख्याओं का औसाथ दिया गया पहले क्या करेंगे? उनका योग निकाल लेंगे ये तो आपकी पहले 9 संख्या आगिए ये आपकी 9 संख्या आई ये पंदरा संख्याओं का यहाँ पर से जो योग निकालने पर आएगा उन पर क्या करेंगे यह मैनस करेंगे फिर आउसत निकाल लेंगे तो योग आपका यहां पर से कितना हो जाएगा तो पंदरा इंटू 23.4 करेंगे तो आपका हो जाएगा यहां पर से पंदरा चॉक 64 पंदर दूनी तीस, पंदरत्य यह 45 345, 6 , 3001 का मनी यानि की गुना कितना होगी, गुना करने पर 15 संख्याओं का योग 301 कामन आगी उसमें क्या करेंगे 31.5 मैनस करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर से योग 59 यहाँ पर से रह गया 4 में से 3, 1 यानि कि 319.5 अब हमें क्या चाहिए इनका उसर चाहिए तो पहले कितनी संख्या थी 15 उसमें अब एक संख्या को हटा दिया गया तो आप संख्या कितनी हो गए 14 तो क्या करेंगे 14 से डिवाइड करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर से 14 दुनिया 28 तीन बचा तो 14 दुनिया 28 फिर आपका कितना बच जाता 921115 यानि कि 148 112 लगबग जो आपका कितना आ जाएगा यहाँ पर से 22 दुनिया 28 आपका नया उसत आएगा तो यहाँ पर आपका option नमबर एक बिल्कुल सही होगा निश कोशन देखेंगे कोशन नमबर 5 यहाँ पर कोशन में दिया गया है कि 15 पर 32 दर पर एक जो है धन राशी का 2 वरसों के लिए चकरिवेद्धी वियाज 5900 अंठामन है जिसमे वियाज हर जो है आँट माह पर चकरिवेद्धी किया जाता है यहाँ बियाज जो है बारसी का रह पर चकरिवेद्धी वियाज किया जाए तो वह धन्रासी उतने ही समय में उतनी ब्याज जर पर कितनी हो जाएगी आप से पूछा जा रहा है तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर रिशियो मेटर लगाएंगे यहाँ पर सबसे पहले यह जो आपका चकरी ब्याज कैसा लग रहा है आठ महीने पर लग रहा है यानि कि एक साल का कितना ब्याज दिया गया है पंद्रा पर तीसाथ तो यह कितने का बारा महीने का ब्याज है तो 12 से डिवाइड करेंगे तो एक महीने का बैज, हमें क्या चाहिए आठ महीने का बैज, तो कितना आ जाएगा यहाँ पर से, 4 दुनिया, 4 तीया, 12, 3, 5, 15, यानि कि 8 महीने का बैज कितना लगता है, तो 10 पर 30 बैज लगता है, यहाँ पर से हमें पता चल गया, तो 10 यूनिट के कोई राशी पर, एक यूनिट का क्या लगकर, ब्याज लगकर, क्या हो जाता है, 11 यूनिट इमाउंट हो जाता है, ऐसा कितने साल तक चलता है, 2 साल तक चलता है, लेकिन यह जो चगरी बिर्दी ब्याज लग रहा, 8 महा पर लग रहा है, तो टूटल 2 साल में कि 24 महीने होते है तो टूटल कितने 8 महीने इसमें आ जाएंगे 3 बार तो यहां पर क्या कर देंगे पावर 3 कर देंगे क्या करेंगे पावर 3 कर देंगे क्योंकि यह 3 टर्म पर परियोगों का अगर आपको compound interest ratio या फिर ratio meter या फिर 3 meter से निकालने के लिए नहीं आता तो मैंने एक full flash वीडियो डाल कर रखा है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देखिए मैंने वहाँ पर 4 तरीके से compound interest निकालने के लिए आपको बता रखा है तो अगर आपको नहीं आता है compound interest निकालने के लिए तो वो वीडियो जाकर देख सकते है तो यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर से आप क्या करेंगे इसका क्यूब करेंगे दसका क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा एक हजार इगारा का क्यूब करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका एक तीन तीन एक यहाँ पर से यह 1000 यूनिट क्या है आपका मूल धना और 1331 यूनिट क्या है मिसर धन है तो अगर मिसर धन मैनस मूल धन करेंगे तो आपका क्या पता चलेगा compound interest पता चलेगा तो compound interest यूनिट में कितना यहाँ पर है तो एक बार में इकाई आठ यानि कि एक उनिट का भेलू कितना हो जाएगा अठारा रूपिय है कितना हो जाएगा अठारा रूपिय है हमें क्या चाहिए मुल्धन चाहिए तो मुल्धन कितना यहां पर एक हजार उनिट है तो अगर एक उनिट का भेलू अगर एक उनिट का भेलू अठारा रुपी है तो एक हजार उनिट का भेलू कितना हो जाएगा अठारा हजार रुपी है यानि कि मुल्धन कितना आगी है अठारा हजार रुपी है तो अब हमें क्या पता है जो है Fraction Video कितना होगा ? 3 वट्टा 20 यानि कि 20 ते कोई राज़ी पर 3 वट्टा पर 2 लगता है यानि कि 23 वट्टा 20 कितने साल तक चलता है ? 2 साल तक तो क्या करेंगे ? 23 वट्टा 20 से 2 भर से गुना कर देंगे हल करेंगे तो आपकर क्या निकल जाएगा है मौउंट यानि कि मिज्रधन आजाएगा हल करेंगे यहांपर से 1 के 2 सुना से दो सुना चला गया 2, 2, 4, 4-1803 काटेंगे तो 4.4, 4.85 य lance कि 45 Колroon 23 करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा 5 दिया 15 45 दिया 55 य ordinance कि 5 आपका कितना आना चाहिए य cupcake ye districts 1 या आपका कि आपका अपशन नंबर 3 बिलकुल नौन सही होगा क्योंकि यहां पर 4 है यहाँ पर 0 यहाँ पर 8 है तो हमें का चाहिए का यह 5 है तो 5 फिर्फ यहाँ पर रहे यानि कि आपका option number 3 बिल्कुल सही होगा अगर आप गुना करना चाहे तो गुना करके देख लीजिए का आपका 23805 आ जाएगा कितना गुना करने पर 45 इंटू 23 इंटू 23 तो निश्क कोशन देखेंगे कोशन number 6 यहाँ पर कोशन में दिया गया है कि एक बेबसाई जो है 40 दर्जन केले 60 रुपे परती दर्जन के मूले पर खरे देता है और उनका 3 वटा 4 भाग 25 परतीसत के लाव पर भेजता है तब तक 2 दर्जन केले जो है क्या हो जाते है सड़ जाते है तो बचे हुए केले को वगवा 5 परतीसत के हानी पर भेजता है तो पूरे सौदे पर उसका लाव परतीसत कितना होगा यह आप से पूछा जा रहा है फिर जो है अब क्या करता है फिर जो है उनमें से अब 2 दर्जन केले जो है क्या हो गए सड़ गया यानि कि उनमें से 2 दर्जन केले सड़ गया फिर यहाँ पर जो है 30, 32, 32 गया बाकी जो बचा किला कितना बचा 8 दजन किला उसे क्या कर दिया 5% के हानी में बेच दिया आप क्या करेंगे यहाँ पर से हल करेंगे जो ratio में पहले कट रहा तो काट लेंगे यह 2 से कट रहा है तो यह 2 से 4 बार में ये 2 से 15 बार में कट रहा है अब क्या करेंगे सीधा सीधी गुना कर देंगे आप टोटल रिष्यो के यूनिट के सम से भाग कर देंगे तो आपका overall profit percent आ जाएगा तो 15 into 25 करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पर से 15 दूनी 30, 15 पचे 75 यानि कि 375 यहाँ पर 100 into 1 तो आपका कितना आजाएगा minus 100 और यहाँ पर कितना आजाएगा 4 into minus 5 तो minus 20 overall आपका कितना हो जाएगा 120 तो 120 मैनस करेंगे तो आपका कितना हो जाएगा 2 और यहाँ पर 120 यानि कि 2 यहाँ पर 5 255 बटा क्या करेंगे total overall ratio के unit के sum से divide कर देंगे, तो 15, 16 16, 16, 4 कितना हो जाएगा, 20 unit तो 20 unit, तो यहाँ पर 20 से भाग करेंगे, तो आपका कितना आ जाएगा हल करेंगे, आपका आ जाएगा यहाँ पर से तो 21 बार में, फिर आपका कितना बचा है, यहाँ पर से कोशन देखेंगे, कोशन नमबर 7, यहां पर कोशन में दिया गया है कि हुगा सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, जिससे 397 में 435 और 541 से भाग देने पर करम सा 6, 10 और 14 सेसफल प्राप्त होता है, ताब से पुछा जा रहे है कि 3x प्लस 4 का भेलू क्या होगा, तो सबसे पहले गा 391, कितना है कि अगा 391, पर 435 से माइनस दस करेंगे, तो आपका कितना आएगा, तो 425 और 541 से ऍच्रफ सुल 14 से करेंगे, तो कितना आजाएगा, 11-3 यानिकी, आपका 5000 से 27 आईगा, तो आप क्या करेंगे, जो यहां पर जहां पर हमें कम अंतर देख रहे है वहाँ पर डिफरेंस निकालेंगे तो इन दोनों संख्याओं में हमें कम अंतर देखने को मिल रही है कितना अंतर आ रहा है यहाँ पर 25 है यहाँ यहाँ यानि कि 34 का अंतर आ रहा है तो यह तो यह जो डिफरेंस आ है वही क्या होगा इन तीनों संख्याओं का YACF होगा हम लों क्या निकाल रही है है अगर आपको इस तरीके से YACF निकालना नहीं आता तो आप जिस तरीके साथ आप उस तरीके से निकाल सकते है वैसे मैं यहाँ पर सौटकर तरीका आपको बता दे रहा हूँ कि जब भी जो संख्याओं में सबसे कम अंतर दिखे पहले उसको क्या करेंगे नीचे लिख लेंगे जो संख्या आएगी या तो वो ही संख्या इन तीनो संख्याओं का YACF होगी या फिर अगर इन तीनो संख्याओं का YACF ये नहीं होगी तो 34 का ही कोई Pactor ये क्या benएगा इन तीनों संख्याओं का यशियफ बनेगा तो 34 नहीं है तो 94 का अधर कितना होता है 17 तो 17 इसका क्या Pactor है 17 से काटेंगे तो 17 24 सतरत्य कामन सही है 17 दूनी 34 75 सी कामन फिर 17 कामन याSON यानि कि ये तीनों संख्या 17 से कट रही है तो यह 35 आपका क्या आगया? 3 संक्याओं का 17 आगया तो यहांपर यक्स का ये भीलू क्या ये जो 17 है वह असल में क्या ये क्या करेंगे? इसमें येक्स का भीलू पूट करेंगे आप का अंसर आ जाएगा तो कितना है 3 यक्स? तो कितना हो जाएगा 17 तिया एकामन पलस 4 तो एकामन अचार आपका कितना हो जाता पचपन यानि की 55 आपका अंसर होगा तो आपका उप्शन नमबर यहाँ पर दो बिलकुल सही होगा नीश कोशन देखेंगे कोशन नमबर आठ यहाँ पर कोशन में दिया गया है कि तेल के मुल में 20 पर 30 की कमी से एक बेक्ती जो है 4500 रुपे में 15 लीटर अधिक तेल जो है खरीद पाता है तो आप से पूछा जा रहा है कि तेल का प्रारंबिक मूल परती लीटर कितना था तो मैं आपको असान तरीका बताओंगा यहां पर तो यहां पर जब इस तरीके से दिया हुआ रहे है और आप से पहले वाले यानि कि प्रारंबिक मूल पूछे तो यहां पर कमी कितनी देखने को मिल लीए 20% की कमी ओबर ओल जो है किसी का भी दाम खुद में हमेशा 100% हो रहा है तो करेंगे जैसे कि 15 लीटर तेल है उसे क्या करेंगे नीचे लिग देंगे इस तरीके से यह प्रशन हल करेंगे तो आप अचाने से हल कर पाएंगे तो हल कर लेते 20 से 80 काटेंगे तो कितने बार में चार बार में चला जाएगा 15 से काटेंगे तो ये 300 बार में चला जाएगा तो 300 को 4 से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा 75 रुपिये पर 3 लीटर ये आपके क्या आ गए तिल की प्रारंभिक मुल आ गए तो यहाँ पर आपका option number 3 बिलकुल सही होगा नीश कोशन देखेंगे Question number 9 यहाँ पर question में दिया गया है कि एक बिलीटाकार बाग की परीदी 253 मीटर है यदि 8 रुपे पर 3 मीटर असक्वाइर की दर से उसे समतल करवाने की लागत कितनी होगी आपसे पूछा जा रहा है यानि कि यह जो रुपिया दिया गया है मीटर असक्वाइर पर दिया गया है यानि कि हमें क्या निकालना होगा एरिया निकालना होगा एरिया निकालने के लिए हमें 3 जा चाहिए होगा तो यह जो परीदी दिया गया है हम लोग क्या निकास एते है तिरीजिया निकास एते है तो बिरीद के परीधी का फर्मॉला क्या होता है टू पाई आर कितना होता है टू पाई आर तो क्या करेंगे भीलू पूट करेंगे टू पाई को बाईस बटा साथ लिसकते तिरीजिया आपकी आर दी गई और परीधी तो अबर आल आपका कितना दिया गया है दो सो तिरपन तो हल करेंगे 11 दूनी बाइस 11 दूनी बाइस 11 दूनी बाइस 11 दिया 33 तो आर बराबर आपका कितना आ जाएगा 23 इंटू 7 बटा 4 यह आपकी क्या आ गए तरीज्या अब हमें क्या चाहिए area चाहिए तो area का formula क्या हो जाता है बिरित के area का formula पाई आर स्कॉयर होता है तो यहाँ पर क्या करेंगे पाई को 22 बटा 7 लिख सकते है त्रीज्या कितने आगे 23 इंटू 7 बटा 4 तो 23 का स्कॉयर करेंगे तो 539 7 का स्कॉयर करेंगे तो 144 का स्कॉयर करेंगे तो 16 इंटू हमें क्या दुनी यहाँ पर से 16 चला गया, 7 से यहाँ पर 7 बर में उचास चला गया, 2 से 22 आपका 11 बार में चला गया, तो क्या करेंगे, गुना करेंगे, 529 इंटू 11 सते 77 करेंगे, तो आपका कितना जागा, 963 यानि की काई अंक 3 आना चाहिए, यहाँ 2 एं नहीं हो सकते, यहाँ 0 एं होगा, 0 एं नहीं, 3 कहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यानि कि आपका उप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही होगा, इस तरीके से आप अगर बड़ा गुना रहे तो आप्शन को पहले चेक कर लें कि काई अंक, डिफरेंस अभी में या डिफरेंस है, तो आप आसानी से टिक कर के आ सकते हैं, आपका अंसर सही होगा में साथ, निक्स कोशन देखेंगे, वैसे आप चाहिएगा तो गुना करके देख सकते हैं, आपका इतना आ जाएगा, यानि कि 40,733, निक्स कोशन देखेंगे, कोशन नमर 10, यहाँ पर कोशन में बोला जा रहे हैं कि A की I, B की I से 20 प वटब निक्वाटर पांच, यानि कि A की I, B की I से 20 पर इतिसाद अधिक, यानि कि A वटब पांच अधिक है, यानि कि B अगर 5 यूनिट हो तो A उसे 1 आधिक, ज det यानि कि 6 ली निक्वाटर है, फिर C का जो यहाँ पर बोला गया है, कि A और B के कुल आए से 5 पर तिससाद क यूंधा 55 पर 30 कम है यानी कि 100-5 आ आपका कितना है 45 पर 30 है क्या करेंगे धूंधा है किरेंगेaráल 35 काटेंगे 9 बार में यह कितने बार में 20 बार जेए कितने जיחेगा यहां पर यौ है यहां पर पर हब जाएगा 11 990-22 99 बटा 20 तो अब हमें क्या चाहिए C और A से रिलेशन है तो हम लोग क्या करेंगे C और A का रिलेशन यहाँ पर देख लेंगे क्योंकि जिससे कलकुलेशन असानी हो इसलिए हम लोग अलग से रिश्यो निकाल लेती क्योंकि हमें C और A से मतरब है तो यहाँ पर C कितना आया था 99 बटा 20 तो हल करेंगे कितना हो जाएगा 3 दूनी 6 33 तिया 99 यानि कि एका भीलू कितना हो जाएगा 40 यहाँ पर कितना हो जाएगा 33 यानि कि कितना कम है A से C जो है A से 7 यूनिट कम है कुल कितने में से 40 यूनिट में से हमें क्या चाहिए गुनाह करेंगे, हल करेंगे, आपका अंसर आजाएगा, तो यहाँपर आपके कितना हो जायेगा, बीस दुनी चालीस, बीस पचेस सो, साथ पचे आपके कितना होता है, 35 जड़े, तो आपके यहाँप़ रीश, अनुपात में, सरी, अनुपात में ने, decimal में आपका भेलू कितना आ जाएगा है यहाँ पर से 17.5 आएगा तो यहाँ पर आपका option number 2 बिल्कुल सही होगा निश कोशन देखेंगे कोशन number 11 यहाँ पर कोशन में दिया गया है कि एक निशित धनासी समान बारसिक सधारन ब्याज दर पर 4 बरसों के बाद 5796 और 7 बरसों के बाद 6993 हो जाती है तो 72 रुपय की धनासी के लिए उसी ब्याज दर पर 2 पुर्णा के एक वटा 4 बरसों का सधारन ब्याज कितना होगा यह आप से पूछा जा रहा है तो सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा एक साल का सधारन ब्याज और प्रिंस्पन निकालना होगा तभी हम लोग क्या कर सकते है रेट निकाल सकते है क्योंकि यहाँ पर से दर हमें पता चलेगा तभी तो हम लोग आज निकाल पाएंगे तो सबसे पहले हमें क्या करेंगे यह दोनों इमाउंट का अंतर निकालेंगे यह चार साल का इमाउंट ह कितना हो जाएगा तो 6993 मैंनेस 5796 करें हैं कितना हो यहां पर ना सब्सम al कांतर कितना है चार बर से साथ बर से यानि कि तीन साल के अंतर का ब्याज है तो हल करेंगे तो एक साल का क्या निकल जाएगा सधारन ब्याज तो तीन से काटेंगे तो तीन तीन नौ दो बचा तो तीन नमा सताइस तीन नमा सताइस यानि कि एक साल का सधारन ब्याज कितना हो वह निकालेंगे तो कितना जि स्थी तिन नौ्च शांतिस तीन 59 चार्टी या 12 तिन 15 तो क्या करेंगे वांद छी आने में से क्या करेंगे वे Standard 6 में फंस स्थी आने मैंस करेंगे तो कितना आ जाएगा दो सुनना यहाँ पर दो यहाँ पर चार यानि की 42 रुपी यह आपके क्या आगए प्रिंस्पल यानि की मुलधन तो बटा नीचे क्या लिख देंगे 42 हमें रेट चाहिए यानि की परसेंट में भेल हुचाहिए तो सौ से बुना करेंगे, 2 रुपी तो यहाँ पर स्यापकर क्या हुचाहिए आ तीन से कट रहें तो काट लेंगे, 14 बार में साथ से भी कट रहे हुचाहिए, तो साथ से पहले काट लेते है 3745 pro 386 pro 38 desse like to почти 369, top और यहाँ तब हमें की दंते रभी है समय है इस पे यह सिंपल इंट्रेस यानि कि सधारन ब्याज निकालने का फर्मोला क्या मैंने बता रखा है पी इंटू आर इंटू टी वाई हंड्रेड होता है यानि कि सधारन ब्याज बराबर मुल्धन इंटू दर इंटू समय बटा 100 होता है तो आपके अगर इंगे पूट करेंगे प्रिंश्पल यानि कि मुलधन कितना है 72 रुपी है और रेट यानि कि दर कितना आया है 19 बटा 2 पर 30 समय कितना दिया गया है 2 पुर्णा 2 बटा 1 बटा 2 यानि कि फ्रेक्शन में कितना हो जाएगा 5 बटा 2 तो 2 आपका नीचे चला जाएगा 100 नीचे गुना होगा हल करेंगे आपका सथारन ब्याज आजाएगा तो 2 सुना 2 सुना चला गया 2 दूनीच 4 कितना हो जाएगा 18 चौक 72 तो 18 पच्चे 90 90 और 19 नम आपका कितना होता है 171 यानि कि 1710 रुपी ये क्या आगए आपकी सथारन ब्याज तो यहाँ पर आपका उप्चन नमबर 4 बिलकुल सही होगा निच कोशन देखेंगे कोशन नमबर 12 यहाँ पर कोशन में दिया गया है कि अनीता एक बस्तू पर उसके लागत मुल से 210 रुपीय अधिक मुल अंकित करता है जब वह इसे जो अंकित मुल पर 20 पर 30 की छूड़ देकर बेचता है तो उसे 10 पर 30 का क्या होता है हानी होता है तो आपसे पूछा जा रहा है कि बस्तू का बिक्रे मुल कितना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर मांग्ड प्राइज जो है मान लेते क्योंकि कोई भी मुल कोई भी जो है आपका अंकित मुल खुद में जो है कितना पर 30 होता है 100 पर 30 होता है तो यहाँ पर 100 पर 30 के समान को क्या किया गया है 10% का हानी होता यानि कि 10% का fraction value कितना होगा 1 वटा 10 यानि कि 10 unit वाले समान को कितने में बेज देता है 1 unit कम यानि कि 9 unit में बेज देता है तो यहाँ पर से हमनों क्या निकास सकते है अंकित मुल, भिकरे मुल और मुल धन का यहाँ पर से तो 9 सभी में गुना हो जाएगे 10 बचे 45, 9 चौक 36 और 10 चौक कितना हो जाएगा 40 यानि कि आपका यहाँ पर अंकित मुल कितना है 45 यूनिट विक्रेमुल 36 यूनिट और आपका यहाँ पर जो है क्रेमुल कितना है 40 यूनिट तो यहाँ पर बस्तू पर पूछा जा रहा है कि बस्तू का जो है विक्रेमुल कितना है विक्रेमुल कितना है तो यहाँ पर जो है सबसे पहले यह जो है क्या दिया गया था कि 210 रुपिया जो है क्या किया जाता है मारकप इतनी रुपिया का किया जाता है तो CP से यहाँ पर Unit में Mark-Up कितना है तो 5 Unit का Mark-Up है वारोबिया में किदने के सब्खक्राइल है 210 अlicht ₹ んだ ओनी 210 कुल कितना बार में चला जाएका 42 पार में यानि कि 1 Unit का भीर लुद समूद्ध . पूछा क्या जा रहा है विक्रेमूल तो विक्रेमूल कितना 36 रूट तो एक रूट का भीलू अगर 42 रुपए तो 36 रूट का भीलू निकालने के लिए 36 रूट गुना करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा यहां पर से दिनों में पूरा कर सकते है बी जो है उसे तीस दिनों में कर सकता है बी एक साथ मिलकर नौ दिन तक जो है काम करते है से इस काम को अकेले से इस काम को अकेले सी दौरा चार दिन में पूरा किया जाता है तो आप से पूछा जा रहा है कि बी और सी एक साथ मिलकर उसी काम को कित तो 18 और 30 का यहां पर क्या करेंगे यल्सीम ले लेंगे यल्सीम कितना हो जाएगा 90 90 को 18 से भाग करेंगे 5 आएगा 30 से भाग करेंगे 3 आएगा यानि कि A की कारचमता 5 है B की 3 यानि कि दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करेंगे तो 5 तीन 8 करेंगे और दोनों मिलकर कितना द काम उन्होंने अभी तक किया होगा टूटल करना कितना काम था बहत्तर सोरी 90 था टूटल करना काम 90 था उनमें से किया गया काम कितना है 72 तो बचा हुआ काम कितना है तो 90-72 करेंगे तो कितना आ जाएगा 18 यानि कि 18 काम अभी भी क्या है करना है जो कि किसके द्वारा किया गया C के द्वारा किया गया यानि कि हमें क्या चाहिए C की कारचमता चाहिए तो कारचमता निकालने का फर्मूला क्या होता है टूटल बरकबाई क्या हो जाता है आपका समय होता है ये कारचमता निकालने का फर्मूला होता है तो बचा हुआ काम कितना है 18 करेगा कितने समय में चार दिन में तो यहां पर से हल करेंगे तो आपके C की कारचमता आजएगे किसकी C की हल करेंगे तो यहां पर से दो से नौ यहां पर से दो बार में यहां कि C की कारचमता कितनी आ गए नौ बटा दो तो अब हमें क्या निकालना है समय निकालना तो समय निकालने कभी मैं फर्मोला बता चुका हूँ क्या होता है टूटल बर्कभाई फिसेंसी होता है तो फर्मोला ध्यान लखेगा तो टूटल करना कितना काम है B और C को मिलकर 90 काम करना है आप दोनों मिलकर कितने की कारचमता से काम करेंगे B. 3 से और C. 9 बटा 2 से तो 3 और 9 बटा 2 का योग कितना हो जाएगा तो 3 दोनी 6 यानि की 15 बटा 2 होगा हल करेंगे 15.6 नबे 6 से 2 उपर में गुना होगा तो दोनों मिलकर कितना दिनों में काम करेंगे तो बारा दिनों में काम को कर लेंगे तो यहाँ पर आपका option number 2 बिल्कुल सही होगा इस question देखेंगे question number 14 यहाँ पर question में दिया गया है कि 13 करमगत पूर्ण संख्याओं का योग 1349 है इन संख्याओं में से अभाज संख्या यानि कि प्राइम नंबर का योग कितना होगा यह आप से पूछा जा रहा है तो यहाँ पर जो है मैंने बताया कि जब पूर्ण संख्या रहे तब जो है सबसे छोटी संख्याओं को क्या कर लेते यक्स मान लेते हैं फिर उससे बड़ी संख्या कौन सी हो जाएगी यक्स प्लस फिर उससे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी यक्स प्लस टू यानि कि सभी संख्याओं में करमगत संख्याओं में क्या होती एक एक की बिर्धी होती है तो हम तिम संख्याओं की कौन सी हो जाएगी एक्स प्लस ही गारा होगी तो यहाँ पर सभी को अगर जोड़ेंगे तो टूटल एक्स कितने हो जाएंगे यहाँ पर टूटल आपके कितने है तीरा है तो यहाँ पर बारा हो जाएंगे यहाँ पर एक्स प्लस बारा होगी यानि इन्टू येन प्लस वन बाई टू होता है तो टूटल हमें क्या चाहिए बारा का योग चाहिए तो बारा इन्टू क्या करेंगे येन प्लस वन यानि कि तीरा बट्टा दो दो से काटेंगे छे बार में तो कितना हो जाएगा एक और यहाँ पर से 7-6-13 यानि कि 1261 हैगा आप क्या करेंगे 13 से डिभाइट करेंगे तो आपका कितना हो जागा 13 नमा 117 6-39 तो 1391 यानि कि यक्ष का भिलू कितना आगिया संतान में हमें क्या चाहिए अभाज शंख्या यानि कि प्राइम नंबर चाहिए 7-9-99 आपके फिर कौन से 101 फिर आपके 103 105 107 3-36 आपका 109 अब इन में से ढूंडते कि कौन सा प्राइम नंबर नहीं है 99 आपका प्राइम नंबर नहीं है फिर आपका कौन सा प्राइम नंबर नहीं है यहाँ पर से आपका 105 प्राइम नंबर नहीं है बाकी सब आपका क्या है प्राइम नंबर है तो आप क्या करेंगे जिनका योग निकाल लेंगे आपका अंसर आ जाएगा कितना हो जाएगा आपका 916,19,21,27,27,27,27,20,20,20,30,40,9,40,2 कितना होगा एक कामर यानि कि यह आपकी क्या होगा योग तो यहाँ पर आपका option number 2 बिल्कुल सही होगा निश कोशन देखेंगे कोशन नंबर 15 यह क्या है आपका simplify से करना है simple सा कोशन है हल करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले ये वाला जो ये वाला जो संख्या दिये गए उनका पहले क्या कर लेते हैं हम लोग हल कर लेते क्योंकि यह जो आपका क्या दिया गया इस पर रेक रिंग दिया गया तो हल करेंगे यहाँ पर आपका कितना आएगा यहाँ पर 0.726 पर क्या है रेक रिंग है तो इसे जो हम लोग इस तरीके से लिख सकते कि 726 मैनस कितना करेंगे मैनस जिस पर रेकरिंग नहीं उतना क्या करेंगे मैनस कर देंगे बटा नीचे जितना रेकरिंग था उतना बार नौ तो एक संख्या पर रेकरिंग थी तो एक बार नौ और point के बाद कितनी संख्या पर रेकरिंग नहीं है तो यहाँ पर दो संख्याओं पर रेकरिंग नहीं है तो उतना बार क्या कर देंगे 0 तो कितना आ जाएगा आपका यहाँ पर से 726-72 करेंगे तो 6 में से 2 गया 4 और यहाँ पर से 2 तो 5 यानि कि 654 बटा कितना हो जाएगा 900 अप क्या करेंगे आप सिंपलिफाइ कर लेंगे सारा तो 654 बटा 900 आफ है यानि कि इनटू आपका कितना हो जाएगा 9 बटा दस भाग है तो यह आपका क्या हो जाएगा 1 बटा 1.09 0.30 वाइगे उपर कितना हो जाएगा 5 कितना हो जाएगा 20 2 दूनी 4 एक 5 5 बटा 20 होगा ज़ी अलब धाफestजिक यह आपका 30 बटा 20 होगा तो आप क्या करेंगे जो कट रहा हूउ से काट लेंगे तो 220 ढ़ 2 22 चला गिया 09 से 9 आपका यहाँ पर चला गिया 109 से 69 24 कि नोचक चोवान शुआख बार जाएगा फिर यहां पर से हाल करें लेगा है इक तो एक लिंग चला गै़ा हो चला गिया आप क्या है प्र सारा हब है नहें पर से ब्सक्तर करें 3 वट और 5 मिःनस 13 तीया 9 वट खितना होगी या आठ बराबर 8 हर 5 का यहल से हम लोगा 40 कितना होगा 45 4, यानि कि 8 तीया 24 मैंस 9 कितना हो जाएगा 45 तो 24 मैंस 45 करेंगे तो आपको कितना जाएगा 21 वट और 40 तो सिंपलिफाइ यह करने पर से यहां भी जूर शकते हैं इसके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिक्षिन बॉक्स में मिल जाएंगे और इस वीडियो का अपने दूसरों के सेर करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा तो वीडियो में बस इतना ही वीडियो के अंतक बने रहने के लिए बहुत बहुत ध अजय हम द घिस्क्रिक्षिक करर सकते हैं भी इसिद्दी घफर दोलेगा उन्स पाइब वीडियो के लिए गिध़ लॉब हैं पल झंदे सेर nपरने हम में दूसरों के से लिए जए छतbersना ह varit वीडियो के